नमस्कार स्टार केज 11 में आपका एक बार फिर से स्वागत है आज हम अपनी राहू की सेरिस को आगे बढ़ाते हुए राहू खाना नमबर 10 के बारे में चर्चा करेंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें दस्वा घर शनी का पका घर होता है, मंगल यहां उच्च का होता है और गुरू नीज का हो जाता है तीनों ग्रहों की अच्छाई और बुराई साथ साथ चल्दी है अगर दस्वा घर में शनी अच्छा होगा तो राहू भी अच्छा रिजल्ट देता है और अगर शनी अच्छा नहीं होगा तो राहू भी अशुक फल देगा खारा नमबर दस में राहू साप के फन पर रखी मनी के जैसा होता है अगर यहां राहू अच्छा होगा तो राहू का फल भी अच्छा होगा जिस तरह साप की मनी कितना भी अधिक जहर क्यों न हो वह मनी को रगणने से उतर जाता है उसी तरह राहू दस के समय इंसान की जिंदगी बहुत अच्छी हो जाती है और वह उसको अच्छा फ़ल देता है अगर यहां राहू भुरा हो तो राहू साप के कटे सिर जैसा भयानक हो जाता है और दोस्तों रिष्टेदारों से दूर होकर कंजूस, स्वार्थी और इर्शालू हो जाता है दस्वे घर कर राहू अगर अच्छा हो तो देरगायू, बड़ा व्यपारी, धन के लिए दुगनाफल देने वाला होता है दस्वे राहू में समय अपने पिता के लिए तो ये अच्छा होता है पर अपनी मा और खुद की हेल्थ के लिए प्रॉब्लम क्रियेट हो सकती है अगर कुंड़ी में खाना नमबर दस में राहू अच्छा हो तो व्यक्ति बहादुर, अमीर और लोगों से संबान पाने वाला होता है राहू दस के समय अगर चंद्रमा अकेला हो, चोथे घर में हो तो व्यक्ति की आखों को प्रभावित करता है अगर राहू दस के समय मंगल बद हो जाए तो इसका भी उपायक करना चाहिए मंगल बद कब होता है जब मंगल केतु या मंगल भुथ इकटे हो या सूर्य और शनी इकटे हो जाएं तो मंगल बद हो जाता है तो इसे व्यक्ति की जिन्दगी में बहुत परिशानिया आ जाती है ऐसे में व्यक्ति की दृष्टी और आयू दोनों का ही प्रभाब पड़ता है खाना नमबर दस में सूर्य, शुक्र, मंगल और राहू अगर साथ हो जाएं तो ये डर को खाती की तरह बिहेव करता है जैसे सेना में युद किसमें अगर हाथी डर जाता है तो अपनी ही सेना को कुचल देता है उसी तरह यहां भी राहू अगर मंदा हो तो ये अपनी ही फैमिली और संपत्ती को नश्ट कर देता है राहू अशुख हो जाए तो व्यक्ति तंग दिल स्वार्थी हो जाता है और लोग और इसके रिस्तेदार इससे दूर होते चले जाते हैं और खुद की आयो भी कम हो जाती है दस्वे घर में राहू एक ख्याल की तरह होता है वह जो भी ख्याल कर लेता है वह पूरा हो जाता है और उसे प्रॉब्लम होती है उसको ऐसा लगता है कि यह सब हो रहा है और वह सच में होने भी लग जाता है चोथे भग घर में चंद्र और शनी अगर साथ हो और राहू दस्वे घर में हो तो व्यक्ति की आखों में समस्या हो सकती है राहू अच्छा हो तो व्यक्ति मल्टिफल विजनस में खूब धन कमाता है और अगर राहू अशुब हो तो उसे लॉसे भी खूब होते हैं जब राहु दस में हो और व्यक्ति कंजूसी करे तो उसे धनकी बहुत हानी होती है। राहु दस वाले व्यक्ति कभी शांत नहीं होते, ये हमेशा कुछ न कुछ नया करने की सोचते रहते हैं। ऐसे लोगों को माता का सुख कम मिलता है, या तो अपनी माता से दूर रहकर स्टरी कर रहे होते हैं, या पिर जॉप के सिलसिले में कहीं दूर चले जाते हैं। ये बिजनस में निपुन होते हैं और काफी ट्रावलिंग करते रहते हैं। राहु दस वाले व्यक्ति को गंगासनान भी करना चाहिए, ये यग्यादी भी करते हैं जिससे इनके शत्रू कम हो जाते हैं। कोट केस में भी इन्हें सफलता मिलती है। राहुदस वाला व्यक्ति शक्की होता है राहुदस वाले का खर्चा हमेशा अच्छे कामों पर होता है राहुदस düst والे को अपने विचारँ पर कंट्रोल रखना चाहिए ताकि उसकी लाइफ स्पूध चल सके गलत विचार दिमाग में लायेगा तो उसकी प्रावग्लम काफ करना चाहिए नहीं तो समस्या हो सकती है मंदे काम करने से सोना बिग जाता है और उसकी जायदा धी खत्म हो जाएगी अगर राहु खाना नंबर दस में हो तो शनी को सही रखना बहुत जरूरी है अगर शनी अच्छा नहीं होगा तो राहु कोई भी अच्छा फल नहीं देग मंगल बत से व्यक्ति गुस्ते वाला हो जाएगा राहु दस वाले व्यक्ति को धूप में अपना सर धक कर रखना चाहिए और सर को हमेशा सफेद या भुरे कपड़े से धकेगा तो इसका रिजल्ट उसको काफी अच्छा मिलेगा अगर राहु अशुब हो तो पूर्वज कर सकते हैं हमें इसके अच्छे उपाई किस प्रकार करने चाहिए यह बताते हैं जैसे कि शनी को आप अच्छा करें नौन वेज ना खाएं पराय इस्त्री और पुरुषों से संबंद ना बनाएं भाई बंधों से रिलेशन अच्छे रखें अपने विचारों को अच्छा रखें नेगेटिव सोचना बंद कर दें तो खुद के साथ भी नेगेटिव असर नहीं होगा ग्रहों से बचना वैसे तो बहुत ही मुश्किल है क्योंकि ग्रह अपना असर दिखाते ही हैं और हमारे कर्मों को भी देखते हैं और इसलिए हमें अच्छे कर्म करने चाहिए ताकि हम कर्मकती को अच्छा बना सके हैं राहु दस के समय मंगल बद को नेग करें हनुमान जी की पूझा करें बजरंगबान का पाट करें मीठे बताशे बाटें चार किलोग्राम या चारसो ग्राम खान मंदिर में डोनेट करें या पाने में बहा दें सिर ढखकर रखें और अपने ससुर का आशिरवाद लें, दस नेतर हिनों को फोजन की लाएं, तो ये थी राहू खाना नंबर दस के वारे में उच्छानकारी, अगली वीडियो लेकर जल्द ही आपके सामने उपस्तित होती हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद,